देखिए, समाजवादी पार्टी और उनके नेताओं ने ही ऐसे लोगों को पाला, पोसा, बड़ा किया, राजनैतिक लाभ लिया। मैं समझता हूँ कि इस तरह के कार्यक्रमों से उनके चेहरे और बेनकाब हो रहे हैं। समाज देख रहा है, युवा देख रहे हैं, हमारे नौ मतदाता देख रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है। हमें कुछ नहीं कहना है। और आप देखिएगा कि और बड़ी और कड़ी सजा समाजवादी पार्टी को मिलेगी। समाज में आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? आने वाली पीढ़ी को कौन सा संस्कार सिखा रहे हैं आप? इन सब बातों को भी समझना चाहिए। लेकिन समाजवादी पार्टी तो वोट लेने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। अभी आपने बदायूं में देखा शिवपाल यादव ने किस तरह से मंच से मतदाताओं को धमकी देने का काम किया है, धमकाने का काम किया है, देख लेने का काम किया है, बात कही है। तो ये खुद गुंडई पर उतारू हो जाते हैं वोट के लिए, किसी भी सीमा पर जाने के लिए तैयार रहते हैं वोट के लिए। और उसी क्रम में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जाना हो रहा है। मैं फिर दोहराना चाह रहा हूँ कि सम, समाज और जनता और बड़ी और कड़ी सजा देगा, उनके चेहरे और बेनकाब हो रहे हैं।
कांग्रेस ने घोषणा पत्र जारी किया है जिसमें न्याय की पाँच गारंटी की बात कही है।
उनकी बातों पर किसी को कोई भरोसा नहीं है, देश को कोई भरोसा नहीं है। साठ साल देश चलाए तब तो कोई गारंटी याद नहीं रही, देश को रसातल में ले गए। आज जब भारत विकसित राष्ट्र बनने की तरफ अग्रसर हो रहा है, भारत जब आत्मनिर्भर बनने की तरफ आगे बढ़ रहा है, तो ये गारंटी लेकर आए हैं। मोदी जी की गारंटी का नकल कर रहे हैं, जनता हंस रही है उनके ऊपर। कांग्रेस पार्टी का राजनीतिक अस्तित्व बच जाए, मैं समझता हूं कि यही बहुत बड़ी बात होगी इस बार के चुनाव में।